हे गाइस, इस मंथ के स्टार्टिंग में आपको Realme 7 सीरीज़ देखने को मिल गई थी, जिसमें आपको दो स्मार्टफोन्स देखने को मिले थे, Realme 7 and 7 Pro। इसी सीरीज़ का एक लेटेस्ट स्मार्टफोन कल इंडोनेशिया में लॉन्च हो गया है, जिसका नाम है realme 7i। इस स्मार्टफोन के बारे में काफ़ी सारी लीक इन्फॉर्मेशन निकल कर आ चुकी है और यह स्मार्टफोन आपको बहुत ही जल्द इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल जाएगा। सो गाइज़, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इसकी कंफर्म Specifications को लेकर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट टेक वीडियोज़ के लिए, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें ताकि हम आपके लिए ऐसी बेटर से बेटर वीडियोस लाते रहें। सो गाइस, सबसे पहले बात करें इसकी डिस्प्ले को लेकर, तो यहाँ पर आपको 6.5 इंचेस की एच डी प्लस रेजोल्यूशन के साथ एक I P S L C D display देखने को मिल जाती है, जहाँ पर आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलने वाला है। सो गाइस, इसी के साथ फ्रंट साइड पर यहाँ पर आपको टॉप लेफ्ट कॉर्नर में punch hole selfie camera design देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का एक सोनी 471 I M X sensor के साथ फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ बैक साइड में आपको स्क्वायर बॉक्स की डिज़ाइन में क्वाड कैमरा सेटअप मिलने वाला है, जिसमें प्राइमरी सेंसर होगा 64 मेगापिक्सल का। इसी के साथ 8 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens, 2 megapixel का डेप्थ सेंसर एंड 2 मेगापिक्सल का मैक्रो सेंसर भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इसकी परफॉर्मेंस को लेकर, तो यहाँ पर आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 662 का एक चिपसेट देखने को मिलेगा, जो कि ऑक्टा कोर प्रोसेसर रहने वाला है और ये 11 नैनोमीटर के आर्किटेक्चर पर रन करता है। बात करें ग्राफिक्स की, तो यहाँ पर आपको एड्रीनो 610 का जीपीयू देखने को मिल जाएगा, जो काफ़ी अच्छे ग्राफिक्स प्रोवाइड करा पाएगा। और यहीं पर अगर हम बात करें realme 7i के ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो इसमें आपको एंड्रॉयड 10 का ऑपरेटिंग सिस्टम देखने को मिलेगा, जो कि Realme UI पर बेस्ड है। इसी के साथ बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पर आपको 5000 मिली एम्पेयर की बैटरी कैपेसिटी मिलने वाली है, जो कि 18 वॉट के फास्ट चार्जर सपोर्ट के साथ आने वाली है। सो गाइज़, ये स्मार्टफोन एक मिड रेंज सेगमेंट का स्मार्टफोन होगा, जो कि बहुत ही जल्द आपको इंडियन मार्केट में भी देखने को मिल जाएगा। बात करें इसके कुछ अदर फीचर्स की, तो यहाँ पर जो आपको कनेक्टिंग फीचर्स देखने को मिलेंगे वो होने वाले हैं। ये स्मार्टफोन 4G सपोर्टेड होगा, वाईफाई, ब्लूटूथ, 3.5 mm हेडफोन जैक और टाइप सी के साथ। सो गाइज़, अब बात करें इसकी प्राइसिंग को लेकर, तो ये स्मार्टफोन इंडोनेशिया में eight G B one twenty eight G B वाले वेरिएंट के साथ इसकी प्राइसिंग रखी गई है 15,000 के अराउंड। और गाइज़, जब ये आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिलेगा, ये आपको 15,000 से लोअर प्राइस में ही देखने को मिल जाएगा। बात करें इसकी लॉन्च डेट को लेकर, तो गाइज़ ये स्मार्टफोन अक्टूबर के मंथ तक आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकता है। सो गाइज़, अगर आपको ये स्मार्टफोन अच्छा लगा हो तो आप हमें कमेंट करें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, ताकि हम आपके लिए ऐसी बेटर से बेटर वीडियोस ला सकें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी ही लेटेस्ट टेक वीडियोज़ के लिए। सो गाइज़, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.